प्यारे बच्चों, आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो एक दो साल कोचिंग में तैयारी कर चुके हैं, अब वो घर बैठ के neet की तैयारी करना चाहते हैं। तो अब घर, अब करें घर बैठे neet 2022 की तैयारी new light test series के साथ। तो बच्चों, अब ये जरूरी हो जाता है ये बताना कि हमारी टेस्ट सीरीज कितनी सिमिलर थी neet के पेपर से। 2020 में भी हमने बताया, 2021 में भी देखिए। तो ट्राइड, ट्रस्टेड एंड टेस्टेड। आपके जोश, आपके उत्साह को देखते हुए हम लोग और भी ज़्यादा सेंटर्स पे ये टेस्ट सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। बहुत जल्द आपको वीडियो बना कर देंगे, क्योंकि एक बच्चे ने एक हमारे वीडियो में कमेंट किया था कि मेरा सिलेक्शन आपकी वजह से नहीं हुआ, मैं परेशान हुआ भाई, ऐसा क्या कर दिया हमने, लगे हुए हमेशा आपके साथ। तो बच्चे ने कहा सर आपने अपना ऑफलाइन टेस्ट सेंटर मऊ में नहीं शुरू किया। तो उस बच्चे को बता रहे हैं बच्चों, मऊ में भी टेस्ट सेंटर शुरू होने जा रहा है, कल आपको लिस्ट मिल जाएगी कहाँ कहाँ ऑफलाइन टेस्ट सेंटर शुरू हो रहे हैं यूपी में। बच्चों, ये न्यू लाइट की टेस्ट सीरीज कितनी सिमिलर थी neet के पेपर से, एनसीईआरटी 1 का हम लोगों ने पूरा डाल दिया था। एनसीईआरटी 2 का वीडियो हमारे दो साथी बना रहे हैं, न्यू लाइट वर्सेस neet 2021, इसको देखिए और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए कि हमारे कौन-कौन से बच्चे थे जिनको इस टेस्ट सीरीज से फायदा हुआ और वो क्या स्कोर कर रहे हैं। चलिए बिना देर किए हमारे दो साथी इस पेपर को कंपेयर करने जा रहे हैं, मनीष सर और शैलेंद्र सर। आइए Manish sir, Shailendra sir. Thank you so much बच्चों।
Hello everyone, welcome you all. बच्चों, हम लोगों ने आपको अपना neet 2020 जो हुआ था उसका ये बुकलेट दिया हुआ था, इसमें कंपैरिजन था, इसके वीडियोस भी आप लोगों को अपलोड किए गए थे। और उसके बाद अब जो neet 2021 हुआ है उसका हम लोगों ने बुकलेट के साथ कंपैरिजन पूरा दिखाया, हमारी जो क्वेश्चन बुकलेट है।
यस सर। तो neet 2021 का कंपैरिजन हम लोगों ने सर कराया था अपने क्वेश्चन बैंक से।
जी।
और सर मैचिंग अगर देखा जाए तो 100% मैचिंग हुई थी 11th से, एनसीईआरटी फर्स्ट, 98% आपकी मैचिंग हुई थी सर NCERT 2।
जी। NCERT 2 जी।
सर बच्चों को ज़रा बताइए कि ऐसा क्या रीजन रहा कि जो neet 2021 का पेपर हमारी क्वेश्चन बैंक से इतना ज़्यादा मैच कर गया।
जी हाँ। तो उसका सिर्फ एक सिंपल सा रीजन है कि neet का जो पेपर है वो बच्चों में इस समय एनसीईआरटी पूरा का पूरा फॉलो हो रहा है। हम लोगों ने भी आपको बताया कि कौन सा क्वेश्चन किस पेज नंबर से आया है विद प्रूफ, और हमारी जो बुकलेट है वो भी पूरी की पूरी एनसीईआरटी बेस्ड है।
Yes sir,
This is the only reason why there is so much similarity between NEET paper and और बुकलेट। और हम लोगों ने अपना टेस्ट सीरीज का भी आपको कंपैरिजन दिखाया था जी, उसका वीडियो भी अपलोड कर चुके हैं हम लोग
यस सर, 11th का हम लोगों ने करा लिया है, एनएलआई, एनएलआई टेस्ट सीरीज वर्सेस neet करके 11th का सेक्शन हो चुका है।
जी।
बहुत सारे बच्चों ने देखा भी होगा सर।
जी। जी हाँ, तो आप लोगों ने उसको अप्रिशिएट भी किया, लाइक भी किया, काफ़ी डिमांड्स भी आई उसके बाद हम लोगों के पास जो हम लोग फुलफिल कर रहे हैं। उसके बाद हम लोग आज आपको कंपैरिजन करने वाले हैं NCERT 2, NCERT 2 और
Yes sir, NLI NEET versus NCERT 2 का जो आपका 2021 का पेपर है।
जी, तो इसको देखते हैं हम लोग। इस साइड ये neet के क्वेश्चंस दिए हुए हैं जो 2021 में आए, और ये हम लोगों का टेस्ट सीरीज जो है, जो हम लोगों की डिफरेंट टेस्ट सीरीज चल रही थी, मनीष सर आपको बताएंगे अभी।
तो सर बच्चों को अगर बता दिया जाए, वैसे ऑलरेडी बच्चों को हम लोगों ने बताया हुआ है।
हाँ, बट जो नए बच्चे हैं उन तक भी इंफॉर्मेशन पहुंच जाएगी।
यस सर, और नया टेस्ट सीरीज ऐड भी हुआ है सर। अब लास्ट ईयर हमारे पास था test series NEET, all India NEET test series, bio topic, इसके बाद sir chapter wise revision test series, इसके बाद target NEET test series, full length test series.
जी हाँ, जी जी जी, full Length test series, जी हाँ,
लेकिन सर इस साल हम लोगों ने एक और मॉडिफिकेशन किया।
जी
पहले हम लोगों का चलता था न्यू लाइट neet में आपका बायो टॉपिक, अब इस साल सर हम लोगों का फिजिक्स का भी, केमिस्ट्री का भी और आपका बायोलॉजी का भी
जी हाँ, जी हाँ, जी जी हाँ। जैसे आप लोगों की डिमांड आ रही थी कि आप सर इंडिविजुअल भी शुरू करिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के लिए, तो बायो तो हम लोगों की ऑलरेडी चल रही थी, बट इस बार हम लोगों ने फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए उसको शुरू किया और वो आप लोगों ने काफ़ी अप्रिशिएट भी किया है, काफ़ी लोगों ने ज्वाइन भी कर लिया है।
चल रही थी सर।
तो अब हम लोग शुरू करते हैं अपना डिस्कशन, कंपैरिजन neet 2021 versus test series. हमारी टेस्ट सीरीज कितनी सिमिलर रही, कितना फ़ायदा हुआ बच्चों को। तो ये पहला question, which of the following plants is monoecious. Monoecious plant के बारे में दिया हुआ है एनसीईआरटी 2 पेज नंबर 12। इसका एनसीईआरटी का पेज नंबर भी साथ में मेंशन किया जा रहा है ताकि आपको पता चले कि ये एनसीईआरटी से ही क्वेश्चंस neet में भी पूछे गए हैं। और इसको देखते हैं, मनीष सर आपको बताएंगे किस तरह से ये सिमिलर है।
सर अगर देखा जाए तो आपको पहले क्वेश्चन में ही डिटो मैचिंग हो जाएगी, लेकिन हम लोगों ने बताया जैसा कि हमें वेरियस अपने जितने भी टेस्ट सीरीज थे उसको मैच करना था, इस वजह से इसको सर हम लोगों ने मैच कराया तीन क्वेश्चन से।
जी हाँ, जी हाँ, जी
पहला जो है हमारा जो एनालाइज टेस्ट था NEET target test नंबर थर्ड 18 अप्रैल 2021 को हुआ था सर।
जी हाँ, जी जी
और देखिए क्वेश्चन क्या है, कारा इजा, आंसर क्या होगा सर आपका मोनेसियस प्लांट।
जी जी,
आपका क्वेश्चन में क्या है, मोनेसियस कौन है, कारा।
कारा, correct,
Means that sir ditto matching है।
जी।
आपका जो ऑप्शन है, मेरा यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे ऑप्शन है,
जी। तो उसका रीज़न बच्चों बस इतना ही है कि उस पेज पे जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बन सकते हैं, जिनसे क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं, वो हमारी टेस्ट सीरीज़ में भी रहते हैं, हमारे बुकलेट में भी हैं।
फ्रेम कर सकते
और यही रीज़न है कि इतनी ज़्यादा सिमिलैरिटी neet और हमारी टेस्ट सीरीज़ में या हमारी बुकलेट में मिलती है आपको।
सिमिलरिटी। सर साथ ही साथ जो हमने नेक्स्ट मैचिंग और कराई है कि बच्चों को लगे कि और टेस्ट सीरीज से मैच कराते हैं कि नहीं।
जी जी
जैसे हमारा एक एनालाइज टेस्ट था neet वाला, NEET level all India NEET, जिसका टेस्ट डेट था सर आपका 8 नवंबर 2021।
जी जी हाँ, जी हाँ,
Which one of the following are the monoecious, sorry sir ये 20 होगा आपका।
जी।
Which one of the following are the monoecious plant?
plant.
Simple सा आंसर सर आपका है। इवन आपको कारा के साथ साथ स्वीट पोटैटो के बारे में पता चल रहा है कौन मोनेसियस है, यानी कारा इस ये तो आपका क्वेश्चन मोनेसियस, मोनेसियस, कारा, कारा, 100% मैचिंग।
जी। करेक्ट। जी। जी हाँ।
साथ ही साथ सर अगर बाय द वे मान लीजिए आपको डायग्राम बेस पूछ लेता,
जी हाँ। जैसा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में हम लोगों ने देखा है कि डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस भी काफ़ी ज़्यादा आते हैं, तो हमारे इस टेस्ट सीरीज में डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस वगैरह भी कवर्ड हैं।
पूछे जाते हैं, यस, जैसे कि बाइसेक्सुअल यानी कि मोनेसियस कंडीशन कौन कौन से हैं, इससे भी मैचिंग करता है।
जी। जी हाँ। Correct, correct. Next question, a typical angiosperm embryo sac at maturity is. तो 7 nucleate 8 celled, 7 nucleate 7 celled, 8 nucleate 8 celled, 8 nucleate 7 celled. तो एंजियोस्पर्म ये NCERT 2 पेज नंबर 27 पर दिया हुआ है और इसको मनीष सर बताएंगे ये neet से किस तरह से हम लोगों की टेस्ट सीरीज से मैच कर रहा है।
तो सर ऐसे क्वेश्चन को बोलते हैं कि लकी क्वेश्चन होते हैं और फ्रेमिंग भी डिटो होती है सर।
जी। ये एग्जैक्टली सिमिलर।
एक क्वेश्चन से ही मैच करा दिया गया है।
Correct.
Target NEET test number second जो आपका 11 अप्रैल 2021 को हुआ था।
जी। जी हाँ।
A typical angiosperm embryo sac at maturity,
maturity
a typical angiosperm embryo sac at maturity, मतलब डिटो एक एक लाइन एक एक वर्ड मैच किया जा सकता है।
exactly ditto matching वर्ड, क्योंकि ये भी एनसीईआरटी की लाइन से उठाया गया है, एनसीईआरटी में जो दिया हुआ है, और ये क्वेश्चन भी एनसीईआरटी की लाइन से ही फ्रेम किया गया है।
सर ऑप्शन देखिए, आप ऑप्शन देखिए, 8 nucleate 7 celled, 8 nucleate 7 celled.
जी। जी।
आप सर बोलते जाइए जरा, हम आपको मैच कराते जाते हैं।
Correct. Yes, 8 nucleate 8 celled, 7 nucleate 7 celled,
8 nucleate 8 celled, 7 celled 7 nucleate,
8 7 nucleate 8 celled. Correct. Matching options भी एकदम करेक्टली वही matching. Next question, the term used for transfer of pollen grains from anthers of one plant to stigma of a different plant, which during pollination brings genetically different types of pollen grains to stigma is, और ऑप्शन दिए हुए हैं जीटोनोगैमी, चास्मोगैमी, क्लिस्टोगैमी, जीनोगैमी और NCERT 2 पेज नंबर 28 से। अभी तक हम लोगों ने NCERT 1 पूरी डिस्कस की, NCERT 2 का अपलोड स्टार्ट कर चुके हैं, लेकिन एक भी क्वेश्चन अभी हमें ऐसा नहीं मिला जो NCERT में ना दिया हो। All questions are from NCERT, page number के साथ आप चाहें तो जो नए बच्चे हैं वो इसको क्रॉस चेक करना चाहें तो कर सकते हैं।
yes sir right, yes sir. इसकी जो मैचिंग कराया हम लोगों ने दो क्वेश्चन के साथ कराया हुआ है।
जी।
पहला जो टेस्ट था उसमें हमारा neet का टी फोर जो आपका
जी।
आठ नवंबर 2020 को हुआ था। अभी एक क्वेश्चन में और मैचिंग कराया था सर हमने।
जी।
सर आपका यहाँ पे दिया है stigma of different plant brings genetically different word.
Yes,
Sir इसमें भी देखिए genetically different types of pollen grains are brought to stigma.
different type of pollen stigma.
Autogamy, geitonogamy, xenogamy, option भी आपका लगभग लगभग मैच कर रहा है, तो डिटो मैचिंग हो गई।
Yes, वही सारे ऑप्शंस वही हैं जी, करेक्ट।
साथ ही साथ सर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेम क्वेश्चन है लेकिन टेस्ट का नंबर बदला हुआ है, full length test.
Yes, full length test series है ये, टी नाइन इसका टेस्ट था ये।
Sir full length test series के बारे में ज़रा बच्चों को बताइए कि इसके पीछे क्या मोटिव था हमारा स्टार्ट करने का।
तो फुल लेंथ टेस्ट सीरीज ये उन लोगों के लिए शुरू की गई थी जो पूरी एनसीईआरटी से रिवीजन चाहते थे, पूरा कोर्स चाहते थे कि
वो भी जब सर आपका सिलेबस स्टार्ट नहीं होता, जैसे बहुत सारे लोग होते हैं कि सिलेबस जब ख़त्म हो जाता है तो आपका स्टार्ट करते हैं इसको।
जी। तो ये फुल लेंथ टेस्ट सीरीज जो रिवीजन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं या जिन्होंने रिवीजन बैच ज्वाइन किया हुआ था, सुपर रैंकर बैच, उन बच्चों के लिए ये फुल लेंथ टेस्ट सीरीज थी। तो हमारे पास सारे ही ऑप्शंस आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं। अगर आप चैप्टर वाइज चाहते हो, फुल लेंथ चाहते हो या यूनिट वाइज चाहते हो, तो there are so many options which you can opt for.
mean that हमारा जो टेस्ट सीरीज का मोटिव है कि हर बच्चे के अंदर की जो प्रॉब्लम्स हैं उसको सेटिस्फाई किया जाए,
जी, हर इंडिविजुअल के अकॉर्डिंग, हर इंडिविजुअल के अकॉर्डिंग जो उसकी नीड्स हैं वो सारी हम लोग फुलफिल कर सकें, यही हम लोगों का प्रयास है
प्रयास है। तो सर इसकी जो मैचिंग थी सेम क्वेश्चन था, genetically different pollen grain brought to autogamy, geitonogamy and xenogamy.
ji. yes, Correct
It means that sir अगर कोई बच्चा हमारा एक टेस्ट सीरीज बॉट करता है और दूसरा नहीं करता तब भी उसको क्वेश्चन मैच करता हुआ मिलेगा।
जी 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 जी। Next question, in some members of which of the following pairs of families pollen grains retain their viability for months after release? और ये NCERT 2 page number 24, NCERT से ही है question. Poaceae, Leguminosae, Poaceae, Solanaceae, Rosaceae, Leguminosae, Poaceae, Rosaceae. और मनीष सर आपको बताएंगे किस तरह से ये मैच कर रहा है हमारी टेस्ट सीरीज।
तो सर इसको जो हम लोगों ने मैचिंग कराया हुआ है आपका सर जो आपका यहाँ पे ऑप्शन है वो हमारा क्वेश्चन है,
जी, यस yes, Rosaceae, Leguminosae, Solanaceae.
तो इसमें से आपका दो ही दिया हुआ है, हालांकि हमने सारे से मैचिंग कराई है।
यस यस
और वायबिलिटी कितने समय के लिए होगा, मंथ्स के लिए। तो यानी जो यहाँ पे वायबिलिटी फॉर मंथ है ये हमारा आपका क्या हो जाएगा सर यहाँ पे option, question is option and option is question.
यस, correct, yes. यहाँ पर ये ऑप्शंस दिए हुए, वहां पर हम लोगों ने इसको क्वेश्चन में पूछा हुआ है।
Yes sir, right.
Next question 165, receptors for sperm binding in mammals are present on.
NCERT 251, ये कह सकते हैं हम लोग कि डायरेक्ट एनसीईआरटी की लाइन से नहीं है, बट कॉन्सेप्ट जो है वो वही है।
Yes sir, concept is clear.
तो रिसेप्ट
Means that अगर जिसने सर एनसीईआरटी पढ़ा होगा वो बिना किसी शक के वही क्वेश्चन आंसर लगाएगा जो उसको पता है, यानी वो जोना पेलुसिडा ही लगाएगा आपका।
जी जी यस, आप एक्सक्लूजन मेथड से इसको भी सॉल्व कर सकते थे।
सर अगर हम
तो
अगर इसको हम लोग सर मैच करा के देखें तो ऐसा नहीं कि हमारे क्वेश्चन से डिटो मैच कर रहा है, लेकिन फीलिंग वही है।
जी
एक क्वेश्चन से मैच कराया गया है नीट टेस्ट 2 जो आपका 18/10/2020 में हुआ था।
जी
Only one sperm fusion with one ovum because,
yes
तो आपको पता होगा जैसे यहाँ पे देखिए ये वाला लाइन है, contact of one sperm with ovum zona pellucida and induces, zona pellucida के साथ मैच कर गया आपका।
yes, यहाँ पर भी जोना पेलुसिडा और यहाँ पर भी जोना पेलुसिडा दिया हुआ है, तो मैचिंग इसको भी बोला जाएगा। बट हाँ ये कि एग्जैक्टली वो लाइन नहीं है जो एनसीईआरटी में है, बट इसको भी हम लोग मैचिंग में इसको कंसिडर करेंगे कि
क्योंकि सर एक क्वेश्चन की जो फ्रेमिंग थी, रिसेप्टर वर्ड आपका एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, इसी वजह से सर हम जब भी बोल रहे हैं आपसे तो 11th का 100% क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि मिला हुआ है, और 12th का 100% इसलिए नहीं बोल पा रहे हैं क्योंकि दो एग्जैक्ट लाइन ही नहीं है, कॉन्सेप्ट तो है।
यस बस जी, तो 98% यस जी, लेकिन वो भी आपकी एनसीईआरटी का ही कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, तो आप कह सकते हो कि ये भी एनसीईआरटी से ही है, बाहर का कुछ भी नहीं पूछा गया है। Question number 186, which of these is not an important component of initiation of parturition in humans? और ये था एनसीईआरटी 253 54 पेज नंबर से।
सर ये जो क्वेश्चन था, ऐसा नहीं कि पार्चुरेशन इज इनिशिएटेड बाय, ऐसा करके क्वेश्चन काफ़ी बने हुए हैं टेस्ट में, लेकिन नॉट कंपोनेंट में जो आंसर दिया गया है वो थोड़ा हट के है।
जी जी
यही आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन के दो क्वेश्चन थे जो हट के माने गए हैं,
जी हाँ, इसका आंसर ये रिलीज ऑफ प्रोलैक्टिन था। और ये भी बच्चों आपने अगर पूरा चैप्टर पढ़ा हुआ है तो आपको पता है प्रोलैक्टिन का फंक्शन क्या है, उसका पार्चुरेशन से कुछ लेना देना नहीं है, तो आप इसको भी एक्सक्लूजन मेथड से कर सकते हो।
जो हट के माना जाता है। यस, हालांकि वो उस क्वेश्चन से हमारा मैच कर सकता था कि जैसे एक मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन था और मिल्क सिंथेसाइजिंग।
नहीं, उस उस तरह से क्वेश्चंस तो इस पे भी दिए गए हैं, बट हाँ ये एग्जैक्टली मैचिंग नहीं कर रहा है, इसलिए इसको नहीं हम लोगों ने इंक्लूड किया है।
यस सर।
Next question, which of the following secretes the hormone relaxin during the later phase of pregnancy? और ये एनसीईआरटी 2 पेज नंबर 53 से है।
तो सर इसकी जो हम लोगों ने मैचिंग कराई है, एक तो हमारा नीट टेस्ट नंबर 18 जो हुआ था, जो 16 मई 2021 को हुआ था, उससे मैच कराया है।
जी
और सर ये डिटो मैचिंग है।
जी
जैसे कि आपको पता है कि यहाँ पे हम लोगों ने आपका जो आपका जैसे यहाँ पे corpus luteum, foetus, uterus, Graafian follicle है, relaxin hormone secreted by ovary, prolactin कहाँ से निकल रहा है, रिलैक्सिन हार्मोन प्लेसेंटा से निकल रहा है, ऐसे करके ऑप्शन हम लोगों ने दिया हुआ था।
जी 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 हाँ।
जैसे कि पता है सर आपको कार्पस ल्यूटियम किसका पार्ट है, ओवरी का, इस वजह से मैच कर रहा है आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये रिप्रोडक्टिव हेल्थ से, और ये मैचिंग क्वेश्चन है, list 1 with list 2। Warts, IUDs, vasectomy, tubectomy, entry of sperm through cervix is blocked, removal of vas deferens, phagocytosis of sperm within the uterus, removal of fallopian tube, और करेक्ट पूछा हुआ है। और ये NCERT 2 61 61 page number 62 page number से है
तो इसको जो सर हम लोगों ने मैचिंग कराया है, स्टेटमेंट टाइप का है, आपका मैचिंग टाइप का है, तो चार इधर चार इधर, यानी आपका आठ वर्ड बन जाते हैं।
जी। आठ क्वेश्चन स्टेटमेंट्स हो गए
तो इसको हम लोगों ने चार क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है।
जी।
पहला तो जो हम लोगों ने दिया, हम लोगों ने भी मैचिंग टाइप का दिया है। जैसे देखिए सर आपका आईओडीज है,
जी करेक्ट।
तो इससे हम लोगों ने मैच करा दिया। नेक्स्ट सर जो हमारा उसका है कि इसमें से प्रिवेंशन फ्रॉम फिजिकली मीटिंग कौन करेगा, वॉल्ट्स हो गया आपका, तो वॉल्ट्स मेल में कंडोम होता, फीमेल कंडोम, सारे आंसर होंगे।
वॉल्ट्स वगैरह दिए हुआ है। यस यस करेक्ट
ये मैचिंग कर गया वॉल्ट्स से आपका। नेक्स्ट जो मैचिंग कराया सर हम लोगों ने वैसेक्टोमी से, क्या होता है, क्या कट किया जाता है।
जी
और नेक्स्ट मैचिंग जो सर हम लोगों ने कराया है वो आपका ट्यूबेक्टोमी से, यानी चारे ऑप्शन को हम लोगों ने मैच कराया हुआ है।
जी करेक्ट। यस, तो चारों ऑप्शंस आप लोग देख रहे हैं बच्चों, ये मैच कर रहे हैं हमारे क्वेश्चन से, हमारी टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन से। Now question number 156, venereal disease can spread through using sterile needles, transfusion of blood from infected person, infected mother to fetus, kissing, inheritance. और यहाँ पर भी करेक्ट आंसर आपको चूज करना था, ये NCERT 2 page number 63 से
सर इसकी भी डिटो मैचिंग कह लीजिए, कह लीजिए आप इसको कि पूरी एग्जैक्ट मैचिंग हो सकती है।
जी। यस, वेनरल डिजीज यहाँ पर लिखा हुआ है, वेनरल सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस हैं, तो ये हम लोगों को पता है S T I, R T I या वेनरल डिजीज ये एक एक चीज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं।
हाँ बस, हाँ यहाँ पे सेक्सुअली एसटीडी करके एस टी I, yes sir, नाम एक ही है। और सर इसमें जैसे आपका मेथड दिया है surgical instrument, transfusion of blood, sharing of injection या नीडल्स, यानी इसमें जो ऑप्शन नहीं है वो उससे ट्रांसमिट नहीं होगा।
इंजेक्शन नीडल्स, यस जी। Which one of the following is an example of hormone releasing IUD? Hormone releasing IUD question number, ये पेज नंबर NCERT 260 से ये दिया गया है
सर इसको जो हम लोगों ने दो क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है, पहला जो हमारा टेस्ट था बी टी फोर, जो बायो टॉपिक काफ़ी फेमस सर 27 जनवरी को जो हुआ था 2021 में।
जी। तो बायोटॉपिक के लिए बच्चों को बता दूं सर एक मिनट, बायोटॉपिक जो है ये 180 क्वेश्चंस का पूरा टेस्ट रहता है। जो नए बच्चे हैं, जो पुराने वो तो जानते ही हैं इसके बारे में, और ये बायो के लिए तो बेस्ट है क्योंकि इसमें पूरे 180 क्वेश्चंस उस टॉपिक से कवर कर लिए जाते हैं।
यस सर राइट,
तो उसके बाद फिर मुझे नहीं लगता है कोई भी आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट छूटने वाला है
कोई पॉइंट्स भी नहीं छूटेगा। इवन सर कभी-कभी तो ऐसा रहता है कि मान लीजिए एक चैप्टर से हमें 180 बनाना है, तो फिर कभी-कभी ये ढूंढा जाता है कि चलिए देखिए साइंटिस्ट के पास क्या पॉइंट है, इवन समरी में क्या पॉइंट है, कुछ भी नहीं छोड़ना चाहिए।
जी। हाँ, जो भी, जो भी आपका पॉइंट है वो सारे ही कवर हो जाते हैं।
यस सर राइट।
तो सर पहला जो मैचिंग है यहाँ पे आपका हार्मोन रिलीजिंग से पूछा हुआ है, तो हम लोगों ने इसमें कॉपर रिलीजिंग और हार्मोन रिलीजिंग रिस्पेक्टिवली पूछ लिया है।
जी। यस, दोनों ही एनसीईआरटी में आपके दिए हुए हैं तो जी।
यानी कॉपर भी पूछता तब भी मिल जाता, हार्मोन पूछता तब भी मिल जाता।
जी हाँ, करेक्ट।
आपका सर उसमें मल्टी लोड 375 दिया हुआ है, इसमें भी है।
यस।
आपका सर उसमें कॉपर टी है, इसमें भी है।
जी।
आपका उसमें सर कॉपर सेवन है, वो भी है। एल एन जी ट्वेंटी है, वो भी है।
Yes.
सारे ऑप्शन मैच कर रहे हैं।
Copper 7, LNG 20, multi-load, copper T, each and every option is giving.
और सर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका डिटो है आपका। सर देखिए यहाँ पे आपका हार्मोन रिलीजिंग पूछा गया है।
Yes.
और सर ये सी आर टी जो chapter wise revision test series होता था, टेस्ट नंबर 6 है जो हुआ था आपका 13 जनवरी 2021 को सर।
जी, chapter wise. जी।
और sir hormone releasing intra uterine devices मतलब कि आईयूडी, उसका फुल फॉर्म में दे दिया गया।
जी जी।
और सर वहाँ पे भी देखिए हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज के बारे में पूछा गया है।
IUD जी, correct.
Sir copper seven, L N G twenty, multiload सारे ऑप्शन भी मैच कर रहे हैं आपके।
यस, एग्जैक्टली मैचिंग है। The production of gametes by the parents, formation of zygote, the F1 and F2 plants can be understood from a diagram called. तो ये डायग्राम जो है ये पनेट स्क्वायर और इसको मैचिंग जो एग्जैक्टली नहीं।
सर एक्चुअली इसको ऐसा नहीं है, जैसे हम लोगों ने Punnett square was discovered by Reginald C Punnett, ऐसा क्वेश्चन काफ़ी फ्रिक्वेंट पूछा जाता है, लेकिन जो डायग्राम है उसको पनेट स्क्वायर कहते हैं, ऐसा क्वेश्चन अनयूजुअल टाइप का था।
yes. जी।
तो इनडायरेक्ट तो मैच करता है लेकिन डायरेक्ट नहीं करता था, इसलिए नहीं रखा गया।
थोड़ा सा लॉजिक आपको बस इस्तेमाल करना था, सिंपल सा आंसर है इसका भी। Question number 184, in a cross between a male and female both heterozygous for sickle cell anemia gene, what percentage of the progeny will be diseased?
Sir ये डिटो मैचिंग है आपकी।
Yes.
चेस्ट आपका जो NEET मॉडल टेस्ट सीरीज 7 है, टेस्ट नंबर 7 जो 7 जुलाई 2021 को हुआ है।
जी।
A couple with both carrier of sickle cell anemia, आपका भी पूछा गया Sickle cell anemia के बारे में।
Yes, correct. Sickle cell anemia.
Planning to get married, wants to know chances of having anaemic progeny, percentage पूछा गया है।
Yes. जी।
और सर परसेंटेज सारा सेम है, 100 दिया, 75, 50 एंड 25।
Yes. Now complete the flow chart on central dogma. Central dogma पे ये जो डायग्राम दिया हुआ है एनसीईआरटी में, पेज नंबर 298, एनसीईआरटी 2 पेज नंबर 98, ये देखते हैं एग्जैक्टली वही डायग्राम।
सर डायग्राम देखिए तो आपको भी लग रहा होगा कि हाँ भाई सेम डायग्राम है।
जी।
जो सर मैचिंग हुई हमारा जो neet का टेस्ट नंबर 6 है उससे मैच किया गया है, जो हुआ था आपका 6 दिसंबर 2020, 2020 में हुआ था।
जी।
सर इसमें जो रेप्लिकेशन क्या है स्टेप पूरा दिया हुआ गया, फिर लिखा भी है सेंट्रल डॉगमा भी लिखा हुआ है, और इसमें ए बी सी क्या है।
यस, सेंट्रल डॉगमा जो यहाँ पूछा गया है। यस,
सर ऑप्शन आपका जैसे दिया हुआ है सेम ऑप्शन भी ऐसे है, इसमें ट्रांसक्रिप्शन है, ट्रांसलेशन है, न्यूक्लिक एसिड है, प्रोटीन है, क्या है, सारी मैचिंग है, एग्जैक्ट मैचिंग है सर।
यहाँ पर भी और ये पूछा गया है। यस। यस।
What is the role of RNA polymerase 3? RNA polymerase 3 का क्या रोल होगा in the process of transcription in eukaryotes? ये NCERT 2 page number 111 पर दिया हुआ है।
सर इसको हम लोगों ने दो क्वेश्चन से मैच कराया है।
जी हाँ,
पहला जो हमारा टेस्ट है neet टेस्ट नंबर 6 जो आपका 6 दिसंबर 2020 को हुआ है, मैचिंग टाइप का है। अगर यहाँ पे 1 2 भी पूछता तब भी इससे मैच कर जाता सर आपका। आरएनए पॉलीमरेज 1 का क्या फंक्शन है, किससे साथ है, 2 का क्या है, थर्ड का क्या है,
यस, तो जो भी एडिशनल पॉइंट्स भी हैं वो सब भी हम लोगों के टेस्ट सीरीज में कवर हो जा रहे हैं।
कवर हो रहा है। यानी हमें पता है कि आरएनए पॉलीमरेज के टाइप से क्वेश्चन आ सकता है।
यस,
और सर जो नेक्स्ट मैचिंग कराई है इस क्वेश्चन की ही, उसमें डायरेक्ट है देखिए आपका, which type of RNA polymerase is responsible for synthesis of tRNA and snRNA,
S N R N A, yes,
यानी इसका जो आपका ऑप्शन है
यस
वो हमारा क्या हो गया सर, क्वेश्चन।
जी,
और जो इनका क्वेश्चन है आरएनए पॉलीमरेज 3, वो हमारा क्या हो गया sir, option.
option correct. DNA fingerprinting involves identifying differences in some specific regions in DNA sequence called as. ये NCERT 2 page number 121 से क्वेश्चन था।
सर इसको जो हम लोगों ने मैच कराया हुआ है target neet test नंबर 3 जो 18 अप्रैल 2021 को हुआ है।
जी,
सर इसमें हम लोगों ने कई सारे स्टेटमेंट दे दिया है, जैसे कि पहला देखिए आपका रिपीटेटिव डीएनए सीक्वेंस आंसर है इसका सर।
yes, करेक्ट,
तो जरा देखिए, in repetitive DNA small stretch of DNA is repeated many times.
Yes,
फिर देखिए sir, repetitive DNA are separated from bulk genomic DNA at different peak during density gradient centrifugation. Repetitive DNA sequence do not code for any protein और सो हाई डिग्री ऑफ पॉलीमॉर्फिज्म। और ये सारी स्टेटमेंट किसके बारे में है आपका, DNA finger.
yes, fingerprinting. Now question number 147, identify the correct statement molecular basis of inheritance से और NCERT 2 page number 110 111 से। RNA polymerase binds with Rho factor to terminate the process of transcription in bacteria और the coding strand in a transcription unit is copied to a messenger RNA. Split gene arrangement is characteristic of prokaryotes. In capping, methylguanosine triphosphate is added to the 3' prime end of hnRNA.
तो सर इसको भी हम लोगों ने 3 क्वेश्चन से मैच कराया, क्योंकि हर पॉइंट सर आपका जो ऑप्शन है एक अपने आप में कॉन्सेप्ट है।
B.
तो 3 क्वेश्चन से मैचिंग कराया है। पहली सर देखिए आपका जरा यूकैरियोट के रेफरेंस में कौन सी बात सही है ये पूछा गया है। तो सर देखिए यहाँ पे जैसे कि एक्सॉन्स के बारे में कोडिंग है, ट्रांसक्रिप्शन में कौन आपका एक्सप्रेस होगा उससे मैच कराया गया। Structure gene in monocistronic, Genes in eukaryotes are split.
Yes.
तो यहाँ पे देखिए स्प्लिट जीन क्या लिखा है आपका, Prokaryote.
Yes.
Express sequence tags as introns, introns codon के बारे में पूछा गया है। नेक्स्ट जो मैचिंग कराया है सर हम लोगों ने इसी क्वेश्चन को, Which of the following statement maturation splicing के बारे में सही है? तो सर जरा देखिए आपका इंट्रॉन्स का रिमूवल, यानी इसको हम लोग क्या बोलेंगे, splicing.
Yes.
H N R N A go अगर कैपिंग, तो सर ये आपका कैपिंग है, कैपिंग से मैच कर गया। साथ ही साथ आपका non functional M R N A undergo addition of, जो आपका टेलिंग की बात कर रहा है, किस इंड पे होता है, थ्री डैश इंड पे, और यहाँ पे सर कैपिंग क्या कर दिया, थ्री डैश इंड, इसलिए गलत हो जाएगा, यानी ये बात सही है।
Yes. Yes. जी। जी।
एक और मैचिंग कराया सर हम लोगों ने, जो आपका रो फैक्टर सिग्मा फैक्टर की बात कर रहा था, तो द हाँ सर ये आपका, तो द टर्मिनेशन ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, इसको मैचिंग कराया है।
यस।
The process of transcription is terminated by, तो कौन सा फैक्टर हो जाएगा सर आपका, रो फैक्टर, उससे मैच कर गया।
जी, करेक्ट।
और जो टेस्ट नंबर है सर बी टी टू, जो हुआ था आपका 23 दिसंबर 2020 को।
जी। Next question 171, if adenine makes 30% of the DNA molecule, what will be the percentage of thymine, guanine and cytosine in it? तो ये चारगाफ्स रूल पे बेस्ड क्वेश्चन और NCERT 297 पर दिया हुआ ये कॉन्सेप्ट।
सर कभी-कभी कहते हैं ना कि अगर आप देखिए तो डाटा जल्दी मैच नहीं करता, लेकिन कभी-कभी मैच भी कर जाता।
यस, और यहाँ पे तो डेटा भी मैच कर गया है।
तो सर इसको हम लोगों ने दो क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है।
जी।
पहला है बी टी टू जो 23/12/2020। सर इसमें देखिए एडेनिन आपका कितना दिया परसेंट, 30%, और यहाँ पे भी दिया है एडेनिन कितना, 30%।
जी। 30%।
साथ ही साथ हम लोगों ने एडिशनल बता दिया गुआनिन 20 है, तो बाकी सब आपका साइटोसिन क्या होगा, थायमिन क्या होगा, यानी डिटो मैचिंग है।
जी जी।
एडेनिन 30 हो गया तो बाकी डाटा सेम हो गया।
जी।
नेक्स्ट मैचिंग सर जरा देखिए, ध्यान से देखिए
जी।
कि अगर मान लो डबल स्टैंडर्ड डीएनए में आपका 70% साइटोसिन है, यानी वो कॉन्सेप्ट बेस है, वो वाला क्वेश्चन आपका डिटो मैचिंग हो गया, ये आपका कॉन्सेप्ट बेस है।
यस। जी। तो उस रिलेटेड कॉन्सेप्ट से कई तरह के क्वेश्चंस आपको करने को मिल जाते हैं, जिसकी वजह से आपका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाता है।
Yes sir, right.
Which is the only enzyme that has capability to catalyze initiation, elongation and termination in the process of transcription in prokaryotes? DNA dependent RNA polymerase, DNA ligase, DNase and DNA dependent DNA polymerase. NCERT 2 page number 109 और 110.
सर एक ट्रांसक्रिप्शन के बारे में पूछा गया है क्वेश्चन, इसको हम लोगों ने दो क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है।
जी।
पहला मैचिंग है सर आपका नीट टेस्ट नंबर 6 जो हुआ था आपका 6 दिसंबर 2020 को। किसके बारे में सर बात किया जा रहा है? प्रोकैरियोट, मतलब कि आपके बैक्टीरिया के बारे में बात कर रहे हैं। How many types of DNA dependent RNA polymerase is required that catalyse transcription of all type RNA in bacteria, single, two and third and four.
Ji.
Next sir आपका जो है मेन एंजाइम फॉर ट्रांसक्रिप्शन क्या नाम होगा सर, जरा देखिए ऑप्शन आपका है DNA dependent DNA polymerase, DNA dependent RNA polymerase.
जी।
Match देखिए सर मैच कर रहा है ऑप्शन आपका, और साथ ही साथ देखिए सर ये भी तो मैच कर रहा है आपका डीएनए लाइगेज, यानी डिटो मैचिंग है सर आपका ये।
जी। एग्जैक्टली। यस यस जी। Which of the following RNAs is not required for the synthesis of protein? tRNA, ribosomal RNA, siRNA, mRNA.
तो सर ये जो क्वेश्चन था, हालांकि प्रोटीन सिंथेसिस के लिए क्या नहीं रिक्वायरमेंट होता, समझ में तो आ रहा था क्योंकि जो रिक्वायरमेंट है वो तो हमें पता है।
बाकी तीनों तो आपके एनसीईआरटी में दिए हैं, उनका फंक्शन भी पूरा दिया हुआ है।
यस सर, तो S I R N A actually आपका बायोटेक से मिलेटा, तो इस बार क्या किया इसने मॉलिक्यूलर और बायोटेक के कॉन्सेप्ट को मिला के एक नया क्वेश्चन फ्रेम किया।
हम्म। जी।
तो अगर बायोटेक से देखें तो मैच करता है सर ये।
Next question, statement 1, the codon AUG codes for methionine and phenylalanine. Statement 2, triple A and AAG both codons code for the amino acid lysine. In the light of the above statement, choose the correct answer from the options given below. और ये क्वेश्चन था NCERT 2 page number 112.
तो सर ये जो क्वेश्चन है, ऐसा तो क्वेश्चन हम लोगों ने बहुत बार पूछा कि AUG is code for,
Yes.
लेकिन सर ये जो आपका कुछ ये फीलिंग देता है आपका एसर्शन रीजन जैसा, जो एम्स के लिए माना जाता था आउटडेटेड टाइप का है, तो ऐसे टाइप के क्वेश्चन बनाना थोड़ा सा कम कर दिया जाता है।
हाँ, असर्शन रीजन जैसे एम्स वगैरह में क्वेश्चन आते हैं।
लेकिन अगर बात किया जाए स्टेटमेंट वाइज की तो मैचिंग करता है सर।
हाँ, क्योंकि असर्शन एंड रीजन ये neet में नहीं आ रहे थे, इसलिए ये इस तरह के क्वेश्चंस नहीं किए गए थे।
इस बार आपका दो क्वेश्चन ऐसे आए थे।
Which one of the following statements about histones is wrong? Or the pH of histones is slightly acidic, histones are rich in amino acid lysine and arginine, histones carry positive charge in the side chain, histones are organized to form a unit of 8 molecules. NCERT 2, page number 102.
तो सर इसको हम लोगों ने चार क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है। पहला जो neet टेस्ट 6 6/12/2020 को हुआ है सर, काफ़ी क्वेश्चन इस, इस टेस्ट नंबर से मैच किया हुआ है।
जी।
तो पहला है द हिस्टोन प्रोटीन आर, तो आपका मैचिंग हो जा रहा है सर कि histone protein is slightly acidic, basic होगा कि एसिडिक, यानी एक लाइन आपका पहला ऑप्शन मैच करता है।
जी।
नेक्स्ट सर जो मैचिंग कराई है हम लोगों ने, histone are rich with amino acid, यानी दूसरी मैचिंग करा दी दूसरे ऑप्शन से।
जी।
टेस्ट का नंबर सेम है सर, देखिए ध्यान से, सेम लाइसिन है, आर्जिनिन है कि एस्पार्टिक एसिड है, क्या है।
T6. जी।
नेक्स्ट जो मैचिंग कराई है सर हम लोगों ने, ध्यान दीजिए सर सेम टेस्ट है, और सर जो लाइन है which one of the following is incorrect match, histone किससे निगेटिवली चार्ज है कि पॉजिटिवली चार्ज है, इस वाले थर्ड ऑप्शन से आपका मैच करा दिया।
जी।
और बचा सर आपका फोर्थ ऑप्शन, तो उसको हम लोगों ने नेक्स्ट क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है, बी टी टू जो 23/12/2020 में हुआ है। और इसको तो अगर मैं बोलूँ तो सर डिट्टो पूरी मैचिंग हो रही है, histone are basic proteins Match कर रहा है सर आपका, histone are rich in lysine and arginine second line हो रहा है, histone is wrapped around core of histone protein और उसमें प्रोकैरियोटिक डीएनए प्रेजेंट होता है, पूरी बात आपकी मैच कर रही है sir.
एग्जैक्टली matching ji. Yes जी। The factor that leads to founder effect in a population is genetic recombination, mutation, genetic drift or natural selection. NCERT 2 page number 137 से है ये क्वेश्चन।
तो सर ये डिटो मैचिंग कहला जाएगी।
जी।
बस सर अंतर क्या है पहले बता देते हैं सर किस टेस्ट से मैच कर रहा है। तो neet जो मॉडल टेस्ट हुआ था नंबर 12 जो हुआ था सर आपका 25 जुलाई 2021 को।
जी। जी हाँ।
सर जरा देखिए यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन है फाउंडर इफेक्ट, वो हमारा क्या है आपका ऑप्शन है।
ऑप्शन।
इसके बाद सर आपको फाउंडर इफेक्ट होता क्या है ये पूरा दिखाया गया है कि change in allele frequency due to gene migration is so different in the new sample of population that they become a species.
yes. Different species.
The original different population becomes founders, founder effect, genetic drift, आपका पूरा मैचिंग भी कर रहा है, डिटो मैचिंग है सर ये।
Yes. Yes, करेक्ट। नेक्स्ट मैचिंग क्वेश्चन है ये, adaptive radiation, convergent evolution, divergent evolution, evolution by anthropogenic action. NCERT 2 page number 130, 131, यहाँ सर ये फ्रेम किया गया है। और एवोल्यूशन देखते हैं हम लोगों के किस तरह से ये मैच कर रहा है।
तो सर अगर हम इसको देखें तो ये आपका चार क्वेश्चन से मैच कराया है। फिर वही बात है सर, आपका मैचिंग है, चार मैचिंग है तो चार क्वेश्चन से दिखाएंगे हम।
जी हाँ जी करेक्ट।
पहला सर neet मॉडल 6 जो आपका 4 जुलाई 2021 को हुआ था।
यस। जी हाँ।
सर आपका पहला है जैसे कन्वर्जेंट है, किसमें क्या पाया जाएगा, जैसे आपका ये ऑप्शन देखिए wings of butterfly and bird, तो सर देखिए wings of butterfly and birds, बाकी उधर जिससे मैच करेगा कन्वर्जेंट इवोल्यूशन है, इंडस्ट्रियल मेलानिज्म है, कि नेचुरल सिलेक्शन है, कि एडाप्टिव रेडिएशन है।
bird वो क्वेश्चन में दिया हुआ है। जी। जी। रेडिएशन।
नेक्स्ट जो मैचिंग है सर आपका करेक्ट एग्जांपल पूछा है जो एंथ्रोपोजेनिक वाली बात किया जाए, तो सर देखिए इससे मैच कर रहा है आपका anthropogenic Sir.
यस, यहाँ पर ये exam action.
Next question sir जो मैच कर रहा है आपका neet मॉडल 1 जो 6 जून 2021 को हुआ था। जैसे सर देखिए यहाँ पे बोन ऑफ फोर लिम्ब पूछा आपका मैन और वेल, तो देखिए sir four limb of whale bat and human, so which type, divergent convergent है आपका सर, इससे पूरा डिटो मैच कर रहा है।
Yes, yes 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 correct.
साथ ही साथ सर एक क्वेश्चन था इसमें कि डार्विन फिंचेस कौन सा एग्जाम्पल होंगे, जैसे आपका सर डार्विन फिंचेस यहाँ पे दिया हुआ है और आंसर हो जाएगा आपका एडाप्टिव रेडिएशन, यानी ये पूरा आपका इधर की भी मैचिंग इधर की मैचिंग सारी इन क्वेश्चंस में कर दिएगी।
Yes yes correct. Adaptive radiation. तो दोनों जी। यस, तो बच्चों देख रहे हैं आप लोग की सारी मैचिंग्स आपने मनीष सर ने बताया आपको कि किस तरह से मैच कर रहा है। एवोल्यूशन का क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज से।
Filariasis, amoebiasis, pneumonia, ringworm, Haemophilus influenzae, Trichophyton, Wuchereria bancrofti और Entamoeba histolytica. NCERT 2 page number 147, 148 और 149।
जैसा कि सर ये भी मैचिंग टाइप का क्वेश्चन है, तो इसको हम लोगों ने तीन क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है।
जी। जी।
पहला जो टेस्ट है सर आपका नीट टेस्ट नंबर 7 जो आपका 20 दिसंबर 2020 को हुआ है।
यस। जी हाँ।
Haemophilus influenzae are responsible for the disease.
yes.
तो सर आपका देखिए हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी यहाँ पे आया है। बाकी सर आपका निमोनिया, सर आपका यहाँ पे निमोनिया मैच कर रहा है, यानी एक मैचिंग हो गई। नेक्स्ट मैचिंग जो सर है वो सर देखिए आपका यहाँ पे हम लोगों ने भी मैचिंग टाइप का दे दिया है, जैसे कि अमीबियासिस, वुचेरेरिया एंड अमीबा हिस्टोलिटिका, ये आपका मैच कर रहा है।
जी हाँ। एंटामीबा।
क्या कराता है?
जी।
अमीबिक डिसेंट्री या अमीबियासिस हो जाता है सर आपका।
यस। यस।
इसके बाद सर आपका वुचेरेरिया से क्या होता है?
यस, ये भी यहाँ पर दिया हुआ है।
एलिफेंटियासिस, जो दूसरा नाम है आपका फाइलेरियासिस का दूसरा नाम है। नेक्स्ट मैचिंग सर जो हम लोगों ने कराया नेक्स्ट क्वेश्चन से, फंजाई वाला सर बचा हुआ था रिंग वर्म वाला आपका।
यस।
तो देखिए sir fungi causing ring worm, तो रिंग वर्म आपका एक ऑप्शन से दिया है।
यस, करेक्ट।
आपका यहाँ पे सिर्फ एक ट्राइकोफाइटान दिया हुआ है, हम लोगों ने तीनों नाम रखा है, Microsporum, Trichophyton And Epidermophyton.
यस। यस। yes। जी। फिर next question strategies for enhancement in food production से NCERT 2 page number 176। Which of the following is not an objective of biofortification in crops? Improve resistance to disease, improve vitamin content, improve micronutrient and mineral, improve protein content.
तो सर ये जो आपकी मैचिंग है डिटो मैचिंग है, एक ही क्वेश्चन से हम लोगों ने मैच करा दिया इसको। टेस्ट नंबर है full length test, test number 9 जो हुआ था सत्ताईस जुलाई दो हज़ार सत्ताईस जुलाई सत्ताईस मई 2021। सर इसका जो आपका ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे कि देखिए higher level of vitamin,
Vitamins, correct.
Minerals,
Yes.
Higher protein, healthier fat,
Yes.
ये आपका ऑब्जेक्टिव किसका है?
Yeah. Fortification.
बायोफोर्टिफिकेशन का। तो इनको जो छोड़ा जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका ऑब्जेक्टिव नहीं रहेगा।
Yes, correct.
देन डिटो मैचिंग है सर आप।
हाँ, ditto matching. Now, which of the following is not a step in multi-ovulation embryo transfer technology MOET और NCERT 2 page number 168, 169 से?
तो सर इसमें नॉट करके पूछा है, तो इसमें क्या होगा? नॉट, तो एम ओ ई टी करके ऑप्शन तो है क्वेश्चन में, खास करके क्वेश्चन बैंक में भी था, आपको दिखाया था हमने, और टेस्ट में एम ओ टी करके है, लेकिन डायरेक्ट ऐसी लाइन नहीं थी, इसलिए हम लोग उसको नहीं रखे यहाँ पे।
जी हाँ।
क्वेश्चन नंबर 111, ये भी मैचिंग टाइप का क्वेश्चन है, इसीलिए यही रीज़न है कि हमारे भी टेस्ट सीरीज़ में मैचिंग क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इंक्लूड किए गए थे। आप लोग बोल भी रहे थे कि सर इतने ज़्यादा मैचिंग क्वेश्चंस क्यों आ रहे हैं, क्योंकि हम लोग पूरा स्टडी कर रहे हैं कि किस तरह का पैटर्न फॉलो हो रहा है और वही पैटर्न हम लोग अपनी टेस्ट सीरीज़ में भी अप्लाई कर रहे हैं।
तो सर यस सर राइट। तो सर अगर बच्चों को मैं बता दूं जरा, एक डाटा प्रोवाइड कर देते हैं बच्चों को।
जी।
तो 2020 में सर दो बार एग्जाम हुआ था आपका।
जी।
तो सर पहली बार में 16 क्वेश्चन मैचिंग के थे पहले, फिर फिर जब दूसरी बार हुआ अक्टूबर में सर 18 क्वेश्चन आपके मैचिंग के थे।
जी हाँ। जी।
फिर जब 2021 में इस बार पेपर हुआ है तो लगभग लगभग आपके 18 से 20 क्वेश्चन मैचिंग के हैं।
जी। जी हाँ।
और सर मैचिंग का जैसा कि आपको भी पता है कि मैचिंग में क्या है कि आपका आता है तो आता है, नहीं तो गलत हो जाएगा।
जी।
लेकिन मैचिंग में सर क्या है ना कि इनमें से एक ना एक तो आता ही है बच्चे को, और ज़्यादातर एग्जामिनर चांसेस बढ़ जाते हैं, और एग्जामिनर ऐसा मैचिंग दे रहा है कि एक मैच कराइए और आपको आंसर मिल जा रहा है।
जी हाँ। तो आप सही होने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। जी। जी। तो इसको देखते हैं, protoplast fusion, plant tissue culture, meristem culture, micro propagation, totipotency, pomato, somaclones, virus free plants. और ये एनसीईआरटी 2 पेज नंबर 176 और 177 से क्वेश्चन है।
सर जरा देखिए आपका मैचिंग है माइक्रो प्रोपोगेशन।
जी।
देखिए माइक्रो प्रोपोगेशन इज क्या होगा sir? Production of thousand of plant by tissue culture, या वायरस फ्री प्लांट बनाना है, या सोमाक्लोन्स बनाना है, सारे मैचिंग आपके सर हो गए।
culture. जी। जी।
साथ ही साथ सर जो टेस्ट नंबर था बी टी थर्ड जो हुआ था 16 जून 2021।
जी। Next question, mutation in plant cells can be induced by infrared, gamma rays, zeatin, kinetin. और ये क्वेश्चन किस तरह से मैच हो रहा है मनीष सर आपको बताएंगे।
तो सर म्यूटेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए नीट मॉडल 2 जो हुआ था 13 जून 2021 को।
जी।
Which of the following is developed by mutational breeding, mung bean, Prabhani Kanti, hybrid maize. और वहीं पे सर आपका ये भी दिया हुआ है म्यूटेशन कॉज कौन करता है।
जी। Match list 1 with list 2, Aspergillus niger, Acetobacter aceti, Clostridium butylicum, Lactobacillus. और ये NCERT 2 पेज नंबर 183 से क्वेश्चन है।
सर इसको हम लोगों ने दो क्वेश्चन से मैच कराया है, डिटो मैचिंग कहला जाएगी। जैसे देखिए आपका नीट का टेस्ट नंबर 10 हुआ है जो 17 जनवरी 2021 को हुआ था।
जी। जी।
तो सर देखिए आपका मैचिंग करते जाइए, सिट्रिक एसिड दिया है,
हाँ, सिट्रिक एसिड यहाँ पर भी है, ये एसिटिक एसिड भी दिया हुआ है, यस, ब्यूटेरिक एसिड भी दिया हुआ है, पूरा मैचिंग हो गया।
एसिटिक एसिड दिया होगा, ब्यूटारिक एसिड दिया होगा, और तीन मैच करने से सर कोई भी मैचिंग होगी दुनिया की मैच हो जाएगी।
जी।
सर इधर आपका ऑप्शन उसका दिया होगा। साथ ही साथ देखिए ये वाला सर, ये तो डिट्टो बोला जाएगा
जी। Aspergillus niger, Aspergillus niger, Acetobacter aceti, Clostridium butylicum, Lactobacillus, सीक्वेंस भी एकदम सेम।
sir, ऐसी मैचिंग नहीं मिलती। इधर का आपका सीक्वेंस एकदम सेम है जो हुआ था सर बी टी फोर जो 27 जनवरी 2021 को हुआ था सर, जो सेम सेम पे, मतलब सेम पेपर में ऐसा आपका किया जाता है।
जी। जी। जी।
DNA strands on a gel stained with ethidium bromide when viewed under ultraviolet radiation appear as bright orange bands, dark red bands, bright blue bands, yellow bands. और ये NCERT 2 page number 198 से क्वेश्चन।
सर ये भी एक क्वेश्चन से मैच कराया, डिटो मैचिंग है आपका।
जी जी हाँ
अगर देखिए तो सर बी टी फाइव है टेस्ट नंबर।
जी हाँ
और सर अगर हम लोग देखें तो जो इसका डेट था 3 फरवरी 2021।
जी
सर देखिए आपका जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस दिया होगा, stand with DNA fragment on exposure to UV light.
light ji जी bright orange band पहले ही ऑप्शन मैच कर रहा है जी जी।
So option भी सर मैच कर रहा है, bright orange colour band, black sir bright blue है, ब्लैक हम लोगों ने वाइट दिया है।
Which of the following is the correct sequence of steps in PCR polymerase chain reaction? NCERT 2 page number 202 से है ये।
सर इसको हम लोगों ने दो क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है, हालांकि पहला ही क्वेश्चन डिटो मैचिंग है।
आप पूरा मैच कर रहे हैं।
नीट टेस्ट नंबर 9 जो आपका 3 जनवरी 2021 को हुआ है, पॉलीमरेज पीसीआर चेन रिएक्शन में क्या मैच कर रहा है सर आपका, करेक्ट सीक्वेंस भी लिखा हुआ है, करेक्ट सीक्वेंस ये भी पूछा हुआ है।
जी जी जी
डीनेचुरेशन एक्सट्रैक्शन एंड एनीलिंग, जरा देखिए सर ध्यान देखिए तो ये जो पहला ऑप्शन है ये भी देखिए पहला ऑप्शन है,
यस
यानी मैचिंग आपकी पूरी डिटो हो रही है, फिर उसको आपको बदल दिया गया सीक्वेंस। जो नेक्स्ट मैचिंग कराए हैं सर इसी क्वेश्चन का हम लोगों ने सेम क्वेश्चन सेम मैचिंग है, the correct sequence of different step of polymerase chain reaction B T five जो 3 फरवरी 2021 को हुआ था उससे मैच कराया है।
जी Which of the following is not an application of PCR? PCR का एप्लीकेशन नहीं है, NCERT 2 page number 212।
तो सर अगर पीसीआर का एप्लीकेशन टाइप का क्वेश्चन तो पूछा गया है कि जैसे मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में कौन इस्तेमाल होगा, लेकिन सर नॉट एन एप्लीकेशन थोड़ा सा हट के क्वेश्चन था, इसलिए इसको सर हम लोगों ने मैच नहीं कराया।
जी फिर next question, plasmid PBR 322 has PST1 resist restriction enzyme site within gene ampicillin resistance that confers ampicillin resistance. If this enzyme is used for inserting a gene for beta galactoside production and the recombinant plasmid is inserted in an E. coli strain. और ये NCERT 2 page number 199 और 200 से क्वेश्चन दिया गया है।
तो सर इसको हम लोगों ने जो मैच कराया है एनएलआई टेस्ट जो हुआ था सर हमारा नीट टेस्ट नंबर 9 जो हुआ था 3 जनवरी 2021 को।
जी
इसमें सर जो आपका एम्पीसिलिन ये सब टेट्रासाइक्लिन क्या हटाओगे, पूरे डिटो मैचिंग है सर। अगर तो देखा जाए यहाँ पे आपका बीटा गैलेक्टोसिडेज इंसर्शन इनएक्टिवेशन हो गया, एम्पीसिलिन आपका दिया हुआ है, यहाँ पे एम्पीसिलिन के बारे में दिया हुआ है, और ये पूरा P B R three twenty two बना भी दिया गया है, एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस हो गया, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस, तो फॉरेन डीएनए जहाँ पे डालेंगे वो खराब हो जाएगा, पूरा कॉन्सेप्ट सेम है, कॉन्सेप्ट बेस्ड है।
इनएक्टिवेशन जी जी टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस बी।
During the process of gene amplification using PCR, if very high temperature is not maintained in the beginning, then which of the following steps of PCR will be affected? First, extension, denaturation, ligation, annealing. NCERT 2, page number 202.
तो सर इसको हम लोगों ने मैच कराया था, हमारा जो नीट मॉडल 5 हुआ है जो हुआ था 30 जून 2021 को।
जी।
और सर इसमें तो स्टेप तो दिया ही दिया है, साथ ही साथ हम लोगों ने टेम्परेचर भी दे दिया है।
जी हाँ, कौन सा स्टेप में कितना टेम्परेचर रिक्वायर्ड है?
तो अब पूछा गया था सर क्यों कौन सा वेरी हाई टेम्परेचर, तो जिसमें टेम्परेचर ज़्यादा होगा वो स्टेप क्या होगा, वेरी हाई टेम्परेचर वाला स्टेप होगा।
यस, यस, करेक्ट,
तो सर इसमें ऑप्शन जो है आपका डीनेचुरेशन एनी एक्सटेंशन क्या है, पूरा टेम्परेचर के साथ है।
हाँ, डीनेचुरेशन है। Yes. During the purification process for recombinant DNA technology, addition of chilled ethanol precipitates out. और NCERT 2 page number 201 से DNA, histones, polysaccharides, RNA are the options.
Sir इसको हम लोगों ने मैच कराया नीट टेस्ट नंबर 9 3 जनवरी 2021, अभी पिछला मैचिंग। सर काफ़ी क्वेश्चन इस टेस्ट से हम लोग मैच कराएँ, ऐसा नहीं कि हम लोगों ने बहुत सारा अपना टेस्ट पेपर को, वेरियस टेस्ट पेपर को कंसिडर किया गया है, लेकिन ये भी कोशिश किया गया कि जो टेस्ट नंबर डेट है उससे कितने क्वेश्चन ज़्यादा मैच हो रहे हैं, इस टाइप का बनाने की कोशिश किया गया सर।
हाँ, काफी मैच। जी।
जैसे सर देखिए यहाँ पे आपका क्या है, isolated and purified DNA can be precipitated by adding. तो इसमें क्या हो जाएगा सर आपका, जैसे यहाँ पे चिल्ड एथेनॉल दिया है तो डीएनए प्रेसिपिटेट, यहाँ पे पूछ लिया कि कौन प्रेसिपिटेट होगा,
एथेनॉल। आंसर जी, आंसर को दे दिया है।
तो यहाँ पे हम लोगों का आंसर प्लस क्वेश्चन पूरा आपका आंसर हो रहा है।
जी। A specific recognition sequence identified by endonucleases to make cuts at a specific position within the DNA is Okazaki sequences, palindromic nucleotide sequence, poly-A tail sequences, degenerate primer sequence. NCERT 2, page number 196.
तो अगर हम बात करें सर, ये हमारा मैच कर रहा है दो क्वेश्चन से, same paper NEET T ten nine जो हुआ था 3 जनवरी 2021 को सर, और रिकॉग्नाइज बाय रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज कौन से सीक्वेंस होंगे, पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस आपका इससे मैच कर रहा है पूरा डिटो।
B. Yes. Yes. जी, आंसर मैच कर रहे हैं।
नेक्स्ट इसमें ही सर और साथ ही साथ पूरा आपका ऑप्शन बनाने की कोशिश किया गया कि कौन से सीक्वेंस इससे मैच कर रहे हैं।
जी। जी। When gene targeting involving gene amplification is attempted in an individual's tissue to treat disease, it is known as, और NCERT 2 page number 211 पर ये दिया हुआ है कॉन्सेप्ट।
सर अगर देखा जाए तो आंसर तो आ-, आसानी से निकल के आता है, जीन टारगेटिंग मतलब जीन थेरेपी, तो correction at the gene level करके ऐसा क्वेश्चन तो बनाया गया है, एडीए का भी बनाया गया है, लेकिन इस टाइप का थोड़ा सा लैंग्वेज हटा के नहीं बनाया गया था, इसलिए हम लोगों ने क्वेश्चन नहीं रखा सर।
जी। जी।
Nowadays, it is possible to detect the mutated gene causing cancer by allowing radioactive probe to hybridize its complementary DNA in a clone of cells, followed by its detection using autoradiography. Because, और ये क्वेश्चन NCERT 2 page number 212 से दिया गया है।
तो सर प्रोब के बारे में क्वेश्चन पूछा है, प्रोब दिया हुआ है, ऑटो रेडियोग्राफी पूछा गया होगा।
जी। ऑटो रेडियोग्राफी दिया हुआ है। जी।
और सर आपको साथ साथ ये जो हमने मैच कराया था सीआरटी टेस्ट नंबर 18 जो हुआ था आपका 19 मार्च 2021 को।
जी। जी।
Single stranded RNA tag with radioactive molecule single क्या होता है पूरा डिटेल में आपको दिया है sir.
Next question, with regard to insulin, choose correct options. C peptide is not present in mature insulin. The insulin produced by recombinant DNA technology has C peptide. The proinsulin has C peptide. A peptide and B peptide of insulin are interconnected by disulfide bridges. NCERT 2, page number 210 and 211.
Sir इसकी जो मैचिंग कराया हम लोगों ने सीआरटी टेस्ट नंबर 18 जो हुआ था आपका 19 मार्च 2021 को, और एक ही क्वेश्चन में पूरी लाइन हम लोगों ने भी स्टेटमेंट टाइप का दिया है।
जी। जी हाँ।
जैसे यहाँ पे इंसुलिन के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, हम लोगों ने नॉट करेक्ट करके पूछा था।
जी हाँ। जी।
तो जैसा, जैसे आपका प्रो इंसुलिन किससे बना होगा, जैसे सर देखिए आपका लिखा लाइन देखिए, C peptide is not present in the match, एकदम डिट्टो।
जी। सी पेप्टाइड दिया हुआ। yes. जी।
सर प्रो इंसुलिन में है सी है,
A B N A, A peptide, B peptide.
Polypeptide A है कितने अमीनो एसिड अगर ये भी पूछा जाता, और कैसे इंटरलिंक्ड होते हैं, जैसे कि आपका डाइसल्फाइड, तो देखिए sir polypeptide chains A and B are interconnected only by one linkage कितने होंगे, इवन नंबर भी बताया गया सर।
जी। Disulfide bridges. Yes. जी। Biotechnology and its application से for effective treatment of the disease, early diagnosis and understanding its pathophysiology is very important. Which of the following molecular diagnostic techniques is very useful for early detection? Southern blotting technique, ELISA technique, hybridization technique, Western blotting technique. NCERT 2, page number 212 से क्वेश्चन ये।
तो सर इसको जो हम लोगों ने मैच कराया है सीआरटी टेस्ट 18 जो हुआ था 19 मार्च 2021 से, यानी बायोटेक का हमारा इस सीआरटी पेपर से काफ़ी मैच कर गया।
जी।
सर आपका पूछा है early detection of disease is possible, किसकी वजह से पॉसिबल हो सकता है सर, जिसमें आपका पीसीआर है, आपका एलिजा दिया हुआ है सर आपका, और यहाँ पे आपका सर रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी दिया हुआ
यस। जी। यस, करेक्ट।
और एलिजा आंसर है sir.
The adenosine deaminase deficiency results into Parkinson's disease, digestive disorder, Addison's disease and dysfunction of immune system.
तो सर इसकी जो हम लोगों ने मैचिंग कराई है नीट टेस्ट नंबर 10 जो हुआ था 17 जनवरी 2021 को, सर आपका दिया होगा adenosine deaminase deficiency, adenosine deaminase is crucial for, मतलब जिसके लिए ज़रूरी होगा, अगर इसकी कमी हो जाएगी तो क्या हो जाएगा सर, जैसे कि आपका डिसफंक्शन ऑफ इम्यून सिस्टम, यानी इम्यून सिस्टम के लिए क्रूशियल है, इसकी कमी हो जाएगी, यानी मैचिंग कर रहा है सर आपका।
Yes. Yes. जी।
In spite of interspecific competition in nature, which mechanism the competing species might have evolved for their survival? NCERT 2, page number 235, competitive release, mutualism, predation, resource partitioning.
Sir इसको हम लोग दो क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है।
जी।
पहला जो हमारा सर neet का टेस्ट नंबर 11 है जो हुआ था 31 जनवरी 2021 को। सर जैसे ऑप्शन देख लीजिए जरा मैच करा लीजिए, तो रिसोर्स पार्टीशनिंग आंसर है, मैच कर रहा है।
यस,
और जरा देखिए ऑप्शन मिलाइए, नेचर में inter specific competition,
yes, interspecific competition.
एक कंपीट करेगा और एक हटेगा, ऐसे को एग्जिस्टेंस, सर्वाइवल, पूरा लाइन सर आपका मैच कर रहा है। एनसीईआरटी की ये लाइन पूरी डिटो है, जबकि ये डिटो एनसीईआरटी की लाइन नहीं है।
जी जी, यस, करेक्ट।
सर जो नेक्स्ट मैचिंग कराया है हम लोगों ने अलग टेस्ट डेट से, बी टी सिक्स जो 3 मार्च 2021 को हुआ है, क्वेश्चन इज सेम बस टेस्ट इज डिफरेंट।
Amensalism can be represented as NCERT 2, page number 232 से।
इसको सर हम लोगों ने जो मैच कराया हुआ है दो क्वेश्चन से कराया हुआ है, हालांकि पहले क्वेश्चन से सारी मैचिंग हो जा रही है आपकी।
ये डिटो मैच कर रही है,
Which of the following pair is correctly match, amensalism क्या है आपका, कंपटीशन दिया रहता तो वो भी मैच कर जाता, कमेंसलिज्म भी मैच कर जाता सर आपका, म्यूचुअलिज्म भी मैच कर जाता। नेक्स्ट जो मैचिंग है सर आपका कि व्हाट इज अमेंसलिज्म, यहाँ पे सर प्लस माइनस करके दिया हम लोगों ने, यहाँ पे कौन हार्म्ड होगा कौन बेनिफिटेड होगा, लैंग्वेज यूज कर लिया।
उसके लैंग्वेज भी आपकी यूज कर ली है। In the exponential growth equation, NT is equal to N Z N naught E raised to power RT, E represents, E क्या रिप्रेजेंट करता है? और ये इसके ऑप्शंस हैं, the base of exponential logarithm, the base of natural logarithm, the base of geometrical logarithm, the base of number logarithm.
तो सर हालांकि फार्मूला, फार्मूला जब पूछा जाता है, जैसे D N upon D T equal to R N किससे रिलेटेड है, N T equal to N naught E to power R T भी पूछा जाता है, लेकिन ई क्या रिप्रेजेंट करता है, जैसे यहाँ पे हमारा फार्मूला दिया है, आपका फार्मूला दिया हुआ है, लेकिन ई के बारे में बहुत रेयरली आस्क्ड है। लेकिन आपको पता है सर बच्चा फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पढ़ के आता है, तो मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन जब बनाया गया होगा तो एग्जामिनर के माइंड में यही बात रही होगी।
Yes, yes,
तो सिंपल सी बात है, क्या होगा, base of Natural logarithm.
yes. Matching question है Allen's rule, physiological adaptation, behavioural adaptation, biochemical adaptation और NCERT 2 पेज नंबर 226 से ये क्वेश्चन है।
सर इसको हम लोगों ने तीन क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है।
जी
पहली मैचिंग है neet टेस्ट नंबर 12 जो हुआ था सर आपका 7 फरवरी 2021 को। सर आपका कंगारू रेट दिया हुआ होगा यहाँ पे, तो कंगारू रेट देखिए सर यहाँ पे दिया हुआ है, और उसमें कैसा एडाप्टेशन है कि वाटर या fat oxidation produce by by product.
जी, यस, जी, fat oxidation, Yes,
Next matching जो है सर हम लोगों ने कराई है एलेंस रूल दिया है सर आपका, देखिए यहाँ पे एलेंस रूल दिया है जो मैच कर रहा है सेम टेस्ट NEET टी ट्वेल्व जो 7 फरवरी 2021 को हुआ है।
यस। जी। जी।
तो सर एलेंस रूल एक्सट्रीमिटीज़ क्या होगी, पोलर सील में क्या होगी, ये सब पूरा बात दिया हुआ है।
यस।
नेक्स्ट सर आपका इसमें डिजर्ट लिजर्ट दिया होगा
जी।
यहाँ पे सर बी टी सिक्स जो 3 मार्च 2021 को हुआ था उसको मैच कराया हम लोगों ने, फिजियोलॉजिकल है, बिहेवियर है कि बायोकेमिकल है।
जी। ये असर्शन रीजन टाइप का क्वेश्चन जैसा एम्स वगैरह में आता था। A person goes to high altitude and experiences altitude sickness with symptoms like breathing difficulty and heart palpitation due to low atmospheric pressure. Reason दिया हुआ है, at high altitude the body doesn't get sufficient oxygen. In the light of the above statement, choose the correct answer from the options given below. और ये NCERT 2 page number 226 पर आपका कॉन्सेप्ट दिया हुआ है।
सर इसको हम लोगों ने दो क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है।
जी।
पहला मैच है हमारा सर जो neet का टेस्ट नंबर 12 है जो हुआ था 7 फरवरी 2021 को, उससे मैच कराया हुआ है कि ड्यूरिंग एल्टीट्यूड सिकनेस बॉडी कैसे ओवरकम करती है, कि क्या ब्रीदिंग डिफिकल्टी में क्या करता है, बाइंडिंग एफिनिटी बढ़ाता है घटाता है, आरबीसी प्रोडक्शन क्या करता है, ब्रेथ आपका ब्रेथ यानी कि आपका ब्रेथ रेट जो आपका ब्रीदिंग रेट है उस पर क्या प्रभाव पड़ता है।
इक्कीस। जी। असर पड़ा है।
नेक्स्ट सर कि एट हाई एल्टीट्यूड, सर वहाँ पे देखिए high altitude the body compensate low oxygen available by increasing RBC production by increasing binding affinity haemoglobin.
जी।
इनमें कैसा एडेप्टेशन होता है सर, बायोकेमिकल वगैरह सारी मैचिंग आपकी करा दी गई है, जो मैच कर रहा है हमारा neet मॉडल 11 21 जुलाई 2021 से।
जी। The amount of nutrients such as carbon, nitrogen, phosphorus and calcium present in the soil at any given time is referred as a, और NCERT 2 page number 253 से ये क्वेश्चन।
सर इसको हम लोगों ने मैच कराया है एक क्वेश्चन से, target NEET टेस्ट नंबर 6 जो हुआ था नाइन्थ में 2020-21।
जी।
इसमें सर जरा देखिए अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स दिया हुआ है, जैसे कि सर क्या सच एज भी दिया है, कार्बन भी दिया है, नाइट्रोजन भी दिया है, फास्फोरस दिया है, कैल्शियम भी दिया हुआ है, यानी पूरी लाइन है sir, present in the soil at any given time, पूरा ऑप्शन भी सर मैच कर रहा है, स्टैंडिंग स्टेट, स्टैंडिंग क्रॉप, और हम लोगों ने एक और वर्ड डाल दिया था sedimentary state, ditto matching sir.
यस। यस। yes. जी जी। Ecosystem से question, which of the following statement is not correct? Pyramid of biomass is C in C is generally upright, pyramid of energy is always upright, pyramid of numbers in a grassland ecosystem is upright, pyramid of biomass in sea is generally inverted. NCERT 2 page number 248 249.
Sir इसको हम लोगों ने 3 क्वेश्चन से मैच कराया हुआ है।
पहली मैचिंग जो है sir target NEET test number six जो आपका नाइन्थ में 2021 को हुआ है। किसका पूछा सर? जैसे इन सी, पहला ही आपका pyramid of biomass in sea क्या होता है। Pyramid of biomass is generally inverted because, यहाँ पे तो हम लोगों ने रीजन भी पूछ लिया, यानी आपका जो हमारा क्वेश्चन है ये पहला ऑप्शन है आपका।
जी।
नेक्स्ट सर आपका जो मैच कराया हम लोगों ने correct regarding pyramid of energy, तो सर आपका पिरामिड और एनर्जी के बारे में आपका दिया हुआ सेकंड ऑप्शन, उससे मैच करा दिया।
जी।
नेक्स्ट सर जैसे एक वर्ड लिखा होगा मोस्ट इकोसिस्टम में pyramid of number energy biomass का क्या होगा।
जी।
इसके बाद sir pyramid of number tree ecosystem में क्या होगा, ग्रासलैंड इकोसिस्टम में क्या होगा, इससे मैचिंग कराया है हम लोगों ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी इकोसिस्टम से, in the equation GPP minus R is equal to NPP, R represents.
तो सर यहाँ पे देखिए फार्मूला जैसे सेम दिया है आपका GPP NPP equal to GPP minus R, question की एग्जैक्ट मैचिंग होती है सर।
Yes. Now question number 181, Dobson units are used to measure thickness of stratosphere, ozone, troposphere, CFCs. NCERT 2, page number 282.
Sir इसको हम लोगों ने दो क्वेश्चन से मैच कराया है, एक तो सीआरटी टेस्ट नंबर 27 जो हुआ था सर आपका 28 मई 2021। Identify the incorrectly matched pair, thickness of Dobson unit ozone.
Yes.
तो सर आपका एक ही लाइन जो हमारा ऑप्शन बनता है पूरा उससे डिटो मैचिंग हो जाती है।
जी हाँ।
एक और मैचिंग कराया है इसी क्वेश्चन का सर हम लोगों ने। सर डॉब्सन यूनिट का मेजरमेंट, डॉब्सन यूनिट मेजर्स क्या मेजर कर रहा है, जो फुल लेंथ टेस्ट नंबर 4 जो हुआ था सर आपका 17/12/2020 को, quality of ozone, thickness of ozone. तो सर आपका थिकनेस ऑफ ओजोन क्वेश्चन हो गया हमारा, ये आपका डॉब्सन यूनिट का आंसर हो गया।
यस, करेक्ट। यस।
तो सर ये रहा हमारा आपका मैचिंग, लास्ट चैप्टर था आपका सर एनवायरमेंटल इशू।
जी हाँ। तो बच्चों देखा आप लोगों ने कि एनसीईआरटी 2 का भी कंपैरिजन हम लोगों ने आपके सामने प्रस्तुत कर दिया, हमारी टेस्ट सीरीज से कितना सिमिलर है, और जिस तरह से आप लोगों ने एनसीईआरटी 1 को देखा उसी तरह से ये एनसीईआरटी 2 में भी हम लोगों ने ऑलमोस्ट, uh, कह सकते हैं हम लोग 96% क्वेश्चंस जो है वो मैच कर गए एनसीईआरटी 2 से भी।
यस मैच है। अगर सर हम लोग जैसे एक होता है कि आप मैचिंग ऐसी करा दो कि एक लाइन मिल रहा है, चलो यार एक ऑप्शन मिल रहा है, एक वर्ड मिल रहा है, ऐसे करो तो सर 100% मैचिंग हो जाए।
एग्जैक्टली क्वेश्चन की लैंग्वेज भी, ऑप्शंस भी, सारा कुछ मैच कर रहा है जी।
लैंग्वेज भी होनी चाहिए, थोड़ा उससे कॉन्सेप्ट मैचिंग होनी जरूरी है सर।
सेम कॉन्सेप्ट, जहाँ पर थोड़ा सा अप्लाइड क्वेश्चन था तो कॉन्सेप्ट हम लोगों का और जो neet का क्वेश्चन है वो एग्जैक्टली सेम है, क्योंकि रीज़न सिर्फ वही कि neet जो है वो एनसीईआरटी फॉलो कर रहा है, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस फ्रेम हो रहे हैं, और हमारी जो बुकलेट का जो आपने कंपैरिजन देखा या टेस्ट सीरीज़ का आपने देखा, डिफरेंट टाइप की टेस्ट सीरीज़ हम लोगों ने सारी आपको दिखा दी, कंपेयर करवा दी।
एनसीईआरटी फॉलो।
और यही रीज़न है कि ये इतनी ज़्यादा सिमिलर है, क्योंकि हमारी जो टेस्ट सीरीज़ हैं या बुकलेट है ये भी टोटली की पूरी की पूरी एनसीईआरटी बेस्ड है। So thanks for watching, have a great day.